बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम and welcome back to my YouTube channel ZoOlOGIST BAKHTAWAR। उस टॉपिक पढ़ा था HISTORY Of KARACHI, उसका जो था वो पार्ट वन था। आज जो है हम पढ़ेंगे पार्ट टू। थोड़ी सी हिस्ट्री जो रह गई थी वो हम उसको कंटिन्यू करेंगे आज। अब उसके बाद क्या हुआ, अंग्रेज़ तो हुकूमत करने लगे कराची पर। उस पे उसके बाद ये हुआ कि ब्रिटिश में जो इंडिया की जो अवाम थी वो अंग्रेज़ों की उनको हुकूमत नहीं पसंद थी। वो कह रहे थे कि भाई हमें गवर्नमेंट अपनी, हमारी अपनी गवर्नमेंट होनी चाहिए। वो तंग आ गए थे ना इन हुकूमत से, अंग्रेज़ों की जो के अंग्रेज़ वहाँ पर हुकूमत कर रहे थे। तो हिंदुस्तान के जो मुसलमान थे वहाँ के हिंदू हिंदुस्तान में हिंदुस्तान के जो मुसलमान थे उन्होंने कहा कि भाई हमें अपने, उन्होंने ये मांग की कि हमें अलग से अपना कंट्री चाहिए जहाँ पर हम रह सके। तो कराची में भी काफ़ी जो है हिंदू लोग रहते थे, हिंदू रहते थे और वहाँ हिंदुस्तान में मुसलमान रहते थे। ये जो है आज़ादी के पहले की बात है। तो उसके बाद क्या हुआ, फोर्टीन अगस्त नाइनटीन फोर्टी सेवन पे आधी रात को, मतलब ट्वेल्व ए एम के बाद जो है दो मुल्क जो है वो आ गए, उनका वजूद आ गया, पाकिस्तान और हिंदुस्तान। आज़ादी मिल गई हमें जो है, हिंदुस्तान को जो हिंदू थे उनको मिल गई, पाकिस्तान वालों को मिल गई आज़ादी। उसके बाद क्या हुआ कि अब आज़ादी तो मिल गई, अब उसके बाद कराची में जो हिंदुस्तान हिंदू रह, रह रहे थे वो कराची छोड़कर हिंदुस्तान चले गए और हिंदुस्तान में जो हमारे मुसलमान रह रहे थे तो वो कराची में आ गए, मतलब हिंदुस्तान से कराची आ गए। तो ऐसे ही उनकी अक्सरियत जो है ना कराची में मुसलमान की, इस वजह से जा मतलब पाकिस्तान तो सारा है ही मुसलमानों का मुल्क, लेकिन वहाँ से जो आ रहे थे ना हिंदुस्तान से, वो डायरेक्ट आकर यहाँ कराची में ही रह रहे थे, मतलब वहाँ वहाँ वो दूसरी कोई सिटी में नहीं जाकर रह रहे थे। उसके बाद कराची जो है वो पाकिस्तान का जो है वो कैपिटल सिटी बना, क्योंकि वहाँ पर लोग ज़्यादा रह रहे थे। अब तो उससे भी ज़्यादा हैं। आगे चलकर फिर जो है कराची में अब अब जैसे यहाँ आजकल चल रहा है कि भाई किसी को जॉब नहीं मिल रही तो वो कराची जा रहा है जॉब ढूँढने कि भाई हमें जॉब मिलेगी कराची, वो फैक्ट्रियों में काम करे। वो तो पहले भी ऐसे होता था। तो गवर्नमेंट जो है वहाँ के जो गवर्नमेंट मुलाजिम थे वो नौकरी की वजह से वहाँ कराची में रहने रहने लगे और ऐसे करके करके कराची में जो है तादाद बढ़ गया रहने का। नाइनटीन सिक्सटी में क्या हुआ कि इस्लामाबाद जो है वो आगे चलकर पाकिस्तान का कैपिटल सिटी बन गया। अब जो है वो सिंध का जो है वो दारुल हुकूमत है कराची। आजकल आजकल जो कराची है भाई वो सबको welcome करता है कि भाई जी और जीने दो कर, और वो बहुत बिज़ी सिटी है आज कराची।
पूरे पाकिस्तान का सबसे बड़ा बिज़ी सिटी कराची है। बहुत सारे लोग आते हैं, यहाँ पर मेहनत करते हैं, अपना मतलब गुज़र सफ़र करते हैं, ये वो। कराची जो है वो छोटा हो, कोई भी हो, अमीर हो, गरीब हो, सबका वेलकम दिल से करता है कराची। कराची को हम जो है वो रोशनियों का शहर भी कहते हैं, सिटी ऑफ लाइट, रोशनियों का उसको हम शहर भी बुलाते हैं कराची को, और कराची सबका वेलकम करता है। तो ये थी इतनी सी वीडियो, ज़्यादा डीप में हिस्ट्री नहीं पढ़ाई मैंने, बस इतनी सी छोटी सी वीडियो थी। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, और थैंक यू. इंशाल्लाह फिर मिलेंगे किसी और हिस्ट्री के साथ। बाय, अल्लाह हाफिज़।